वेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल मैं डॉक्टर इतुजन मैं होमेपति कंसल्टेंट हूँ और मैं पहले भी आज आपको बता थारेड पे एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ और वीडियो में पूरे सारे सिंटम्स मैंने बताए थे जो कि सारे सिंटम्स के साथ साथ आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है और अंडियोस कंडिशन जो बताई थी कि आप में ही समझ भाते की थारेड हो सारी चीज़े मैं आपको अल्री बता चुकी हूँ बट इस वीडियो में आज मैं उसका स्लुशन बताऊंगी उसका ट्रीट्मेंट बताऊंगी स्पेश कि हाइपो में होता है वेट गेन होता है और हाइपर में होता है वेट लॉस होता है और उसके साथ साथ उसमें कॉंस्टिपीशन होता है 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 और इसमें थोड़ा वावल मॉमेंट बढ़ जाते हैं और उसमें स्किन हाइपो में ड्राय हो जाती है और हाइपर में जो है स्कि परटी जादा हो ती तो कुछ यह डिफरेंट हैं दोनों में डिफरेंशेट करने कि लिए सिंटम्स पाकि जो में शिंटम्स होते हैं कि सभी में आपको नावस्टनेस रहती है आपको साथ ही साथ कई अधर डिजीजेज हो जाती हैं जैसे कि थायम डाबिटी भी हो जाती कर लिए तो उसके के सारी जो दिजीज होती ज़ोगalis होती सा जाती मीलते हैं कि अपको बहुत जादा जो हैजा भाट हरह भीषीजेज होजाना ताराइन जाना साथ में ग्रेव्स डिजीज होना, mentally आपको पहुत बीकनेस फील होना, आप फिजिकली भी वीकनेस आना, क्योंकि में बताया है कि था कि विटामिन D और कैल्शियम की डफिशेंसी हो जाती है, तो इसके कारण आपको कई सारे सिंटम्स मिल जाते हैं, चौइन स्पेइन होना, आपको मसल सेक होना, आप जल्दी थक जाते हैं, जल्दी कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं किसी चीज में, तो यह सारे सिंटम्स मिलते ही हैं इसके वजे से, तो जनरली एक हेयर फॉल सिंटम्स भी होता है, जिसमें हेयर फॉल बहुत जादा बढ़ जाता है, और जनरली लोगों को अधर सिंटम्स को वह एक अपने रूटीन में ले लेते हैं, कि थकान कम्सूरी भी मैं काम करी हूं में दिन पर लगी हूई है, इस वजे से थकान कम्सूरी हो रही है, बट में पास पेशिंट्स कई बार ऐसे आते हैं, जो सिफ हेयर फॉल प्रॉब्लम लेके आते हैं, और बाद में उनसे बादशीत करने के बाद, उनकी हिस्ट्री लेने के बाद पता चलता है, उनको कई सा इस थारीट प्रॉडम है, उनको में टेस्ट के लिए बलती हो वाकि में उनको डिस्टर मिलता है है, तो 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 इसे पेशिंट्स आते हैं, जिनको बाद में हिस्ट्री लेने के बाद पता चलता है, सारी हिस्ट्री कि इनको जो है थारीट प्रॉडम है, उनको में टेस्ट क तो आज मैं डिसकेशन करूंगी कि इसका ट्रीटमेंट क्या है सबसे पहले जो मैंने आपको बताया कि इसमें डिफिशेंसी जो हो जाती है विटामिट दी और कैलशियम की तो वह अगर डाइटरिक लिए बढ़ा सकते तो बहुत अच्छी बात है वरना उसके लिए हुमयतिक मैदिसन वह आती है विपितंक याल्शियमादश्राय जो की कैल्सी बूस्ट राता है एड्वीन कंहीं का साथ ही साथ आपम सिंपल किल्केलिया फॉस, कलकेलिया फ्लोर भी ले ले सकते हैं और भी medicine हैं जिसे hair fall का मैं अब यह नहीं बताऊंगे कि particular hair fall के लिए treatment है युकि इसमें जर तक thyroid आपका regulation ठीक हो जाता है जो medicine हो से तो आपको अपने आपके सारे symptoms में relief मिलना शुरू हो जाता है थोड़ा बत medicine उनके लिए भी लगती है बट जो है main important जो है आपका thyroid regulation ज़ से इरेघ्डाय को dodi हैं यह हार्मोन के अवाय का मतलब आपके फिमेल मैंने 12 इस्ट्रेबंस मिलना ही रहा है तो जजी जो medicine होती है ईसी कि преांप से लिए इसा की साहएति थी साति-अगर आपको ग्रेफईटीस मेडिसेंस जो है ऐसे बीसेंस हो त Rhode 4000 चोंडिसूनीन जो मीच्टी है और हन्तों मेरिटिसमेलेफिका PacSp Sat Keepie सब्सक्राइब हैं वाइब आजाने हैं द hemos should पेस्टि आपको में चूछ्छ को भी बहुत जआदा सोचना था यूजर्साथ आजाना साओ आपको है पाश्च अप्रेश्य जरूरी थे लिए नामसे ही नामसे ही मेडिसिन, उती है आगा थारेड़ में जरूरी होता थारेड जो आपका चुछा से लिए तारेड लेनाश्य रहता है नाम से ही आती है fortune कि आपके honom जरूरी होता है साथी साहथ क्या वह आपके thyrid gland को और सबसे जाधा जाननाepende कि ठाक किंधे शोर्बॉंग जाती है वर्ड जाती है उसकी ग्रोह हो जाती है तो वह नोडिूल बन जाते हैं तो उस कंडिशन को भी जारना जरूरी होता है तो उसके कोर्डिंग मेडिसिन हो जाती है कि आपका ग्रोंथ हो चुका है तो उसमें मेडिसिन्स थूजा हो जाती है मेड़ाइन हो जाती है और पूर मेरे से बात करना बहुत जरूरी है किके कमेंट करके मुझे बताइए कि आप में क्या प्रॉमीनेंट ही किया चीज के छाँच छाने का अपकी क्या रहे हैं और अगर आप पहले से जानते हैं को थायरेड ? तो आप क्या medicines ले रहे हैं और उसके बाद भी आपको solution पूरे से proper मिल रहा है नहीं मिल रहा है तो भी आप मुझे comment के थूर बता सकते हैं और अगर आप undiagnosed condition में हैं बट आपको इस इंटम्स जो मैंने बता है वो सारे symptoms मिल रहे हैं और आपने कोई diagnose नहीं करा है तो प्लीज एक बड़ आप diagnose करा सकते हैं और मुझे भी comment करके फिर बता सकते हैं कि आपको इस इंटम्स पिल रहे हैं और साथ ही साथ मेरे facebook page को भी like करें क्योंकि उसमें ही मेरे life clinic के schedule और timing जो है उसी में show होते हैं तो आपको मालूम चलता रहेगा Thank you